Welcome to OnlyIAS। स्वागत है आप सभी लोगों का Prelim Booster News Discussion में। आज है 24 जुलाई 2021। तो आइए देख लेते हैं कि ऐसे कौन से इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स हैं जो आज हम कवर करने वाले हैं। हमारा जो फर्स्ट आर्टिकल है वो भारतीय प्राकृतिक कृषि पद्धति के बारे में है। गवर्नमेंट अभी हाल ही में इंप्लीमेंट करने का प्लान बना चुकी है फॉर भारतीय प्राकृतिक कृषि पद्धति, जो कि एक सब स्कीम है। किसकी सब स्कीम है? परंपरागत कृषि विकास योजना की। ये जो इनिशिएटिव है 2020-21 से चलाया जा रहा है ताकि India में ट्रेडिशनल और इंडिजीनियस प्रैक्टिस को प्रमोट किया जा सके। अभी हम बात कर रहे हैं भारतीय प्राकृतिक कृषि पद्धति के बारे में। एज I told you, ये परंपरागत कृषि विकास योजना की सब स्कीम है जिसे 2020-21 में लॉन्च किया गया। इसका मेजर फोकस इस बात पे है कि जो भी सिंथेटिक इनपुट्स इस्तेमाल किए जाते हैं, जो केमिकल इनपुट्स होते हैं फार्मिंग में, हम उन्हें एक्सक्लूड करें। हम जो भी बायोमास हमें मिलता है फार्मिंग से, उसको हम खेतों में ही रिसाइकिल कर सकें, जिसके लिए हम बायोमास मल्चिंग का इस्तेमाल कर सकते हैं। देखिए, इसमें होता यह है कि हम जो भी रेसिड्यू होता है क्रॉप का, उसे खेत में एक परत लेयर की तरह बिछा देते हैं। वो धीमे-धीमे सड़गल जाता है और एक नेचुरल फर्टिलाइजर की तरह वर्क करता है। इसके अलावा जो काउ डंग या यूरिन होता है उसका भी इस्तेमाल परंपरागत कृषि में किया जाता है। प्लांट बेस्ड प्रिपरेशंस भी की जाती हैं। कई सारे प्लांट्स होते हैं जिन्हें थोड़े समय के लिए उगा के फिर खेत की जुताई कर दी जाती है और वो फर्टिलाइजर की तरह वर्क करते हैं। टाइम टू टाइम हमें सॉइल में वर्क करना होता है एरेशन के लिए भी। खेत को यूँ ही जुताई करके छोड़ दिया जाता है ताकि वो एटमॉस्फेयर से न्यूट्रिशंस और जो एयर है उसे ले सकें। तो इस प्रकार की एक्टिविटीज़ ऑप्ट की जाती हैं ट्रेडिशनल फार्मिंग में। यहाँ पर देखिए, फाइनेंशियल असिस्टेंस देने का प्रावधान किया गया है 3 सालों के लिए 12,200 रुपये प्रति हेक्टेयर के हिसाब से, ताकि क्लस्टर को फॉर्म करके जो भी फार्मर्स उसमें इन्वॉल्व हैं उनकी कैपेसिटी बिल्डिंग की जा सके, ट्रेंड पर्सनल्स के माध्यम से उन्हें जानकारी दी जा सके और जो भी उनके पास रिसोर्सेस अवेलेबल हैं उनके माध्यम से जो ट्रेडिशनल फार्मिंग है उसे बढ़ावा दिया जा सके। बात करते हैं परंपरागत कृषि विकास योजना के बारे में। एज we were discussing कि ये जो भारतीय प्राकृतिक कृषि पद्धति है ये इसकी एक सब स्कीम है। तो ये इनिशिएटिव स्टार्ट किया गया था 2015-16 में ताकि India में केमिकल फ्री ऑर्गेनिक फार्मिंग को ब-, फार्मिंग को बढ़ावा दिया जा सके, जिसके लिए हम क्लस्टर मोड ऑप्ट करेंगे। क्लस्टर मोड का मतलब ये होता है कि कई सारे फार्मर्स एक साथ इकट्ठा होंगे, लाइक 50 फार्मर्स एक साथ इकट्ठा हो गए, उन्होंने अपने खेतों को इकट्ठा करके वहां पर ऑर्गेनिक फार्मिंग शुरू करी, तो सरकार उन्हें इंसेंटिवाइज करेगी, उन्हें कुछ इंसेंटिव्स देगी, पैसे देगी। ये ऑर्गेनिक फार्मिंग को प्रमोट करने के लिए स्टार्ट किया गया था क्लस्टर अप्रोच में, जो मैंने आपको बताया। यहाँ पे 50 या उससे अधिक फार्मर्स इकट्ठा हो जाएँगे जिनके पास 50 या उससे अधिक एकड़ की जमीन हो, और वो वहां पर ऑर्गेनिक फार्मिंग स्टार्ट करके इस स्कीम के तहत इंसेंटिव्स का लाभ ले सकते हैं। उन्हें अपनी खेती को पेस्टिसाइड रेसिड्यू फ्री करना होगा, ताकि वो कंज्यूमर्स की हेल्थ में कंट्रीब्यूट कर सके, ठीक है। So that was all about भारतीय प्राकृतिक कृषि पद्धति। अब देखिए, इस टॉपिक पर एक प्रश्न पूछा गया था प्रीलिम्स 2018 में, नॉट एग्जैक्टली ऑन भारतीय प्राकृतिक कृषि पद्धति। अब ये तो स्कीम ही बाद में आई तो फिर कैसे प्रश्न पूछते, या परंपरागत कृषि विकास योजना पे भी ये प्रश्न नहीं है, रदर ये प्रश्न है ऑर्गेनिक फार्मिंग पे। तो तीन स्टेटमेंट यहाँ पे हैं। पहला स्टेटमेंट तो ये था कि national programme for organic production ये ऑपरेट करता है मिनिस्ट्री ऑफ रूरल डेवलपमेंट की गाइडलाइंस और डायरेक्शंस में। दूसरा ये था कि अपेडा यानी कि agriculture and processed food products export development authority ये सेक्रेटेरिएट की तरह फंक्शन करता है एनपीओपी के लिए। और तीसरा ये था कि सिक्किम अब India का पहला फुली ऑर्गेनिक स्टेट बना है। बताना था कौन सा सही है कौन सा गलत है। लेट मी टेल यू कि ये पहला स्टेटमेंट गलत है, दूसरा और तीसरा सही है। पहला गलत इसलिए है बिकॉज ये जो प्रोग्राम है एनपीओपी ये मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स के तहत वर्क करता है। अब कई बार आपके सामने कुछ मिनिस्ट्रीज आती हैं कि ये प्रोग्राम इस मिनिस्ट्री के अंडर में है, ये इसके अंडर में है, और आपके मन में एक बात भी रहती है कि क्या यूपीएससी मिनिस्ट्री पूछती है कि हम हर इनिशिएटिव की मिनिस्ट्रीज रटते फिरें। तो आपने देख लिया कि वो पूछते हैं, मतलब अगर वो डिफरेंट दे देंगे तो आप कंफ्यूज हो जाएंगे। इसका मतलब ये है कि जो वेरियस इनिशिएटिव्स हैं उनकी मिनिस्ट्रीज आपको पता होनी चाहिए ना। Previous year के क्वेश्चन से हमें यही लाभ होता है कि हम समझ जाते हैं कि वो हमसे क्या पूछ सकते हैं और क्या नहीं पूछ सकते। इसकी मदद से हमारे टॉपिक्स को चूज करने में और उन्हें समझने में आसानी होती है। हमारा next article great Indian bustard के बारे में है। सेंट्रल गवर्नमेंट ने अभी राज्यसभा को जानकारी दी। क्या जानकारी दी? कि जो कच्छ बस्टर्ड सेंचुरी है गुजरात के कच्छ डिस्ट्रिक्ट में, जनवरी 1 जो इस साल का रहा यानी कि 2021 का, उसके डेटा के अकॉर्डिंग वहां पर कोई भी ग्रेट इंडियन बस्टर्ड अब नहीं है। So that was the information जिसकी वजह से ये टॉपिक न्यूज में आया। ग्रेट इंडियन बस्टर्ड ये स्टेट बर्ड है राजस्थान का और India की कुछ बहुत ही ज्यादा क्रिटिकली इंडेंजर्ड बर्ड्स में काउंट होता है। ये एक फ्लैगशिप ग्रासलैंड स्पीसीज है जिसके जरिए आप ये पता कर सकते हैं कि वहां की जो ग्रासलैंड इकोलॉजी है वो बढ़िया से है कि नहीं है। अगर ये खत्म हो रहे हैं तो इसका मतलब साफ है कि जो ग्रासलैंड इकोलॉजी है वो खराब हो रही है। ये दुनिया की कुछ हैवीएस्ट फ्लाइंग बर्ड्स में से काउंट होती है, मतलब काफी भारी होती है, बड़ी होती है, लेकिन उड़ सकती है। हैबिटेट की बात करें तो ये आपको India में राजस्थान, गुजरात में मिल जाएगी प्राइमरली। इसके अलावा कुछ पॉपुलेशन महाराष्ट्र, कर्नाटका और आंध्र प्रदेश में भी दिख जाएगी। प्रोटेक्शन स्टेटस की बात करें, अभी आप तक आपको अंदाजा लग गया होगा कि इनकी संख्या कम है, तो ऑब्वियसली इनका जो उनका प्रोटेक्शन स्टेटस होगा दैट विल बी हाई। तो आईयूसीएन के रेड लिस्ट में ये क्रिटिकली इंडेंजर्ड है। साइट्स में अपेंडिक्स 1 में है जिसका फुल फॉर्म होता है convention on international trade in endangered species of wild fauna and flora. CMS के अपेंडिक्स 1 में है यानी कि कन्वेंशन ऑन माइग्रेटरी स्पीसीज और wild life protection act of 1972 के शेड्यूल 1 में है। थ्रेट्स की बात करें तो कई बार ये जो बिजली के तार होते हैं उनसे टकरा जाते हैं, इससे उनकी मौत हो जाती है। वैसे तो जो भी क्रिटिकली इंडेंजर्ड बर्ड्स वगैरह होती हैं उनकी हंटिंग बंद होती है, रोक होती है, लेकिन पाकिस्तान में इनकी हंटिंग अभी भी प्रेवलेंट है। कुछ समय पहले मैंने एक आर्टिकल डिस्कस करके आपको बताया था कि सऊदी अरबिया से कुछ लोग पाकिस्तान आ रहे थे जिन्हें कुछ समय के लिए ग्रेट इंडियन बस्टर्ड की हंटिंग अलाउ कर दी गई थी, जो कि काफी निराशाजनक था कि एक ऐसी स्पीसीज जो इतनी ज्यादा इंडेंजर्ड है, आप उसकी हंटिंग अलाउ कर रहे हैं, किसी भी कारण से अलाउ कर रहे हो, बट ये गलत था। इनका हैबिटेट ऑब्वियसली खत्म हो रहा है, जो ग्रासलैंड है और एल्टर हो रहा है, इसी वजह से एग्रीकल्चर एक्सपेंशन की वजह से इनका जो हैबिटेट है वो खत्म हो रहा है, तो इनकी संख्या भी घट रही है। गवर्नमेंट इनिशिएटिव्स की बात करते हैं जो ग्रेट इंडियन बस्टर्ड को बचाने का प्रयास कर रहे हैं। Great Indian bustard project launch किया गया था राजस्थान की सरकार के द्वारा। इसमें यह था कि जो भी एरियाज ब्रीडिंग ग्राउंड है बस्टर्ड के, उनको हम आइडेंटिफाई करके फेंस कर देंगे ताकि वो प्रोटेक्टेड रहें और कोई दिक्कत ना हो। फर्दर उसके बाहर भी अगर कोई ब्रीडिंग इंक्लोजर है तो हम उसे सिक्योर करने की कोशिश करेंगे ताकि उनकी पॉपुलेशन इंक्रीज हो। उसके अलावा स्पीसीज रिकवरी प्रोग्राम है, integrated development of wild life habitat के तहत ये प्रोग्राम चलता है, जो ministry of environment forest and climate change का इनिशिएटिव है। उसके तहत हम इसको रख देंगे ग्रेट इंडियन बस्टर्ड को, प्रोटेक्शन अच्छा मिल जाएगा। जो एम ओ ई एफ सी सी है, यही मिनिस्ट्री जिसकी अभी हम बात कर रहे थे, इसने एक प्रोग्राम लॉन्च किया था, habitat improvement and conservation breeding of great Indian bustard and integrated approach. इसके माध्यम से भी हम इन्हें बचाने की कोशिश कर रहे थे। हमारा next article Nord Stream 2 pipeline project के बारे में है। यूएसए ने अभी हाल ही में नॉर्ड स्ट्रीम 2 पाइपलाइन प्रोजेक्ट को कंप्लीट करने का अप्रूवल दे दिया है, जो कि रशिया और जर्मनी के बीच में बन रहा है। देखिए, ये है नॉर्ड स्ट्रीम 1। अगर ये 2 है तो 1 भी होगा ना कुछ। 1 ये ग्रीन वाला है जो यहां से जा रहा है। ये जो 1 है नॉर्ड स्ट्रीम 1, इसको 2010 में स्टार्ट किया गया था और ये 2011 में कंप्लीट हो गया। इसके बाद जो नेचुरल गैस की सप्लाई है उसे ये रशिया है, ठीक है, और ये है जर्मनी। ये दोनों नॉर्ड स्ट्रीम प्रोजेक्ट्स जो हैं वो रशिया को जर्मनी से कनेक्ट करते हैं थ्रू पाइपलाइन, जिससे नेचुरल गैस की सप्लाई होगी। तो 2015 में इन्होंने प्लान किया कि इस कैपेसिटी को एनहेंस करने के लिए हम दूसरा इनिशिएटिव स्टार्ट करते हैं, that will be Nord Stream 2। तो जो नॉर्ड स्ट्रीम 2 है वो रशिया के उस लुगा से चलेगा और जो ग्रिफ्सवाल्ड है उसको जर्मनी के कनेक्ट करेगा। ये येलो कलर डॉटेड जो है ये ऑलमोस्ट कंप्लीट हो चुका है, बहुत थोड़ा सा प्रोजेक्ट मतलब 98% कंप्लीट हो चुका है। लेकिन इसका यूएसए विरोध कर रहा था बिकॉज अगर इतनी बड़ी मात्रा में रशिया नेचुरल गैस की सप्लाई यूरोपियन रीजन में करेगा तो ऑब्वियसली जो प्रभाव है यूएसए का वो कम होगा। इवन उन्होंने सैंक्शंस लगाए, जो 5 कंपनीज इन्वॉल्व थी रशिया के साथ इसमें, वो कंपनीज उन देशों से हैं जो यूएसए की अलाइड हैं, तो उन्हें भी प्रॉब्लम हो रही थी। तो कॉन्टेक्स्ट ये निकल के आया कि यूएसए ने अभी अप्रूव कर दिया कि ठीक है अपना प्रोजेक्ट आप कंप्लीट कर लो, तो काफी सहूलियत हो गई। तो ये जो नॉर्ड स्ट्रीम 2 प्रोजेक्ट है आप वो समझ गए कि रशिया से जर्मनी के बीच में है। 2015 में स्टार्ट किया गया था। रशिया की एक बहुत बड़ी कंपनी है नेचुरल गैस के लिए, दैट इज गैज़प्रॉम, उन्होंने स्टार्ट किया था 5 यूरोपियन फर्म्स के साथ एग्रीमेंट करके। 11 बिलियन डॉलर का ये पूरा प्रोजेक्ट है, 1200 किलोमीटर लंबी ये पाइपलाइन है जो कि रशिया के उस लुगा से जर्मनी के ग्रेफ्सवाल्ड को कनेक्ट करेगी और 55 billion cubic metre gas per year transfer करने में कैपेबल है।
अंडर कंस्ट्रक्शन जो पाइपलाइन है, मतलब ऑलमोस्ट कंप्लीट हो चुकी है, केवल 2% बची हुई है। ये नॉर्ड स्ट्रीम 1 के बाद स्टार्ट की गई और इसके तैयार हो जाने के बाद जो रशिया से यूरोपियन रीजन में नेचुरल गैस की सप्लाई है वो 110 billion cubic metre per annum की हो जाएगी टू जर्मनी। वहाँ से फिर ये बाकी रीजन में जा सकती है। ये पाइपलाइन जर्मनी और डेनमार्क से गुजरते हुए फ्लो कर रही है, बाल्टिक रीजन से होते हुए, मतलब उनको ये कनेक्ट करेगी और 98% अभी कंप्लीट हो चुकी है। So that was all about Nord Stream 2। हमारा next article production linked incentive scheme for speciality steel के बारे में है। प्रोडक्शन लिंक्ड इंसेंटिव स्कीम, पहले इसके बारे में बता देता हूं। वैसे मैंने आपको पहले बताया इसके बारे में विस्तार से, लेकिन मैं आज फिर से बताऊंगा। देखिए, होता यह है कि सरकार चाहती है कि जो भी एग्जिस्टिंग कंपनीज हैं वो अपना प्रोडक्शन बढ़ाएं। अगर वो अपना प्रोडक्शन बढ़ाएंगे तो नई यूनिट्स लगाएंगे, ज़्यादा एम्प्लॉयमेंट जनरेट होगा और India की कैपेसिटी बिल्डिंग भी होगी। तो इसके लिए वो इंसेंटिव दे रहे हैं। लेकिन ये इंसेंटिव केवल उस चीज़ पे दिया जाएगा, उस प्रोडक्शन पे दिया जाएगा जो आपने बढ़ाया है। एग्जाम्पल ले लेते हैं, स्टील के बारे में है तो स्टील का एग्जाम्पल ले लेते हैं। सपोज करिए एक कंपनी ए है, वो पहले 100 यूनिट स्पेशलिटी स्टील प्रोड्यूस किया करती थी। सरकार ने कहा हम इंसेंटिव देंगे, आप अपना जो प्रोडक्शन है वो बढ़ाओ। तो इस कंपनी ए ने अपना प्रोडक्शन 100 यूनिट से बढ़ाकर 150 यूनिट कर दिया। एक यूनिट प्रोडक्शन में इसका खर्चा आता था 2 रुपए, तो 200 रुपए पहले खर्च करते थे, लेकिन अभी उन्होंने 50 यूनिट अपना प्रोडक्शन बढ़ाया है, तो 50 इंटू टू, इनका 100 रुपए का इन्वेस्टमेंट या खर्चा और बढ़ गया। सरकार ने कहा चूंकि आपने अच्छा काम किया है और आपने अपने प्रोडक्शन को 50 यूनिट बढ़ाया है, तो जो आप 100 कर रहे थे पहले से हम उस पर कुछ नहीं देंगे, लेकिन जो 50 आपने बढ़ाया है हम उस पर आपको 12% का इंसेंटिव देते हैं। लाइक 100 रुपए आपका खर्चा आया है तो 12 रुपए हम दे देते हैं। हालांकि ये मैक्सिमम है, वो 4% से 12% के बीच में इंसेंटिव देते हैं। तो अगर इस कंपनी को 12 रुपए एडिशनली मिल गए तो इसको फायदा हो गया ना। अब इससे कई सारे काम कर सकती है, लाइक इंटरनेशनल मार्केट में अपनी स्टील को थोड़ा सस्ता बेच सकती है, तो इनके प्रोडक्ट का मार्केट फ्लो बढ़ जाएगा। फर्दर इनके पास विंडो होगी ज़्यादा इन्वेस्टमेंट करने की, ज़्यादा यूनिट्स लगाएंगे, ज़्यादा एम्प्लॉयमेंट जनरेट होगा। So that is production linked incentive. अभी इंसेंटिव दिया जा रहा है स्पेशलिटी स्टील के लिए, नॉर्मल स्टील के लिए नहीं। तो पहले जान लेते हैं कि स्पेशलिटी स्टील क्या होता है। देखिए, एक तो नॉर्मल स्टील होता है जिसका इस्तेमाल हम जनरल पर्पज से करते हैं, लेकिन कई सारी इंडस्ट्रीज में हमें हाई क्वालिटी स्टील की आवश्यकता होती है। तो जो हाई क्वालिटी स्टील होती है उसमें सर्टेन चीज़ों को वैल्यू एड करके उन्हें ज़्यादा स्ट्रॉन्ग बनाया जाता है। ज़्यादा स्ट्रॉन्ग बनाने के लिए कई बार उनमें कोटिंग की जाती है, प्लेटिंग की जाती है, हीट ट्रीटमेंट दिया जाता है ताकि वो हीट को बेयर करने की ज़्यादा कैपेसिटी डेवलप कर सकें, और उन्हें हाई वैल्यू एडेड स्टील में कन्वर्ट कर दिया जाता है, जिसका इस्तेमाल वेरियस पर्पसेस से किया जाता है। अब यहाँ पर कई सारे स्ट्रेटेजिक एप्लीकेशन इसके हो सकते हैं, जो स्पेशलिटी स्टील होता है लाइक डिफेंस, स्पेस, पावर, इसके अलावा ऑटोमोबाइल सेक्टर में भी इसका इस्तेमाल किया जा सकता है। तो जो इंसेंटिव दिया जाएगा that will be for speciality steel, not for normal steel, ताकि उसका प्रोडक्शन India में बढ़े, हाई ग्रेड स्पेशलिटी स्टील का। देखिए, इसमें केवल 5 कैटेगरी के स्पेशलिटी स्टील ही इन्वॉल्व है, केवल इन पर ही इंसेंटिव मिलेगा, सब पे नहीं। पहला है कोटेड प्लेटेड स्टील प्रोडक्ट्स।
दूसरा है high strength wear resistant steel, जो मजबूत होते हैं और आसानी से इनमें जंग नहीं लगती। तीसरा है speciality rails and alloy steel product, चौथा है स्टील वायर्स और पांचवा है इलेक्ट्रिकल स्टील। अब इसमें जो इंसेंटिव दिया जाएगा वो तीन स्लैब में होगा, वो चार परसेंट से लेकर बारह परसेंट के बीच होगा, सबसे लोवेस्ट चार, सबसे मैक्सिमम बारह। और जो बारह परसेंट इंसेंटिव दिया जाएगा that will be for electrical steel. Electrical steel इसलिए ज्यादा, ये देखिए हाई हाईली इंजीनियर्ड स्टील होते हैं जिससे इलेक्ट्रिसिटी का फ्लो सेफ होता है, बिजली का क्षरण नहीं होता रास्ते, मतलब वो कम नहीं होती, उसका नुकसान नहीं होता, तो इसलिए इनको ज़्यादा इंसेंटिवाइज किया जा रहा है। एलिजिबिलिटी की बात करें तो कोई भी कंपनी जो India में रजिस्टर्ड है और स्पेशलिटी स्टील बना रही है वो इस स्कीम के तहत आ जाएगी। ये स्कीम पाँच सालों के लिए है, दो हज़ार तेईस चौबीस से सत्ताईस अट्ठाईस के बीच में। बेनिफिट्स ये हैं कि उम्मीद कर रहे हैं कि इस स्कीम के बाद चालीस हज़ार करोड़ का इन्वेस्टमेंट स्पेशलिटी स्टील के फील्ड में अट्रैक्ट होगा और लगभग India का जो प्रोडक्शन है स्पेशलिटी स्टील का वो 25 मीट्रिक टन तक बढ़ जाएगा। स्कीम उम्मीद है कि पाँच लाख एम्प्लॉयमेंट भी जनरेट करेगी इस फील्ड में, जिसमें से 68,000 डायरेक्ट होगा, मतलब डायरेक्ट एम्प्लॉयमेंट होगा। तो ये तो सारी बात इस स्कीम के बारे में। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल पैसेज एक्सरसाइज के बारे में है। इंडियन नेवी ने अभी बायलैटरल पैसेज एक्सरसाइज को कंडक्ट किया UK Royal Navy carrier strike group के साथ बे ऑफ बंगाल में। जो पैसेज एक्सरसाइज है ये दो नेवीज के बीच में होता है ताकि वो आपस में कम्युनिकेट और कोऑपरेट कर सके बढ़िया से, चाहे वॉर की स्थिति हो या फिर सिचुएशन हो ह्यूमैनिटेरियन रिलीफ की। Similar passing exercise India Japan maritime self defence forces, French navy और यूएस नेवी के साथ भी करता है। अभी जो हुआ है that is with UK. तो उद्देश्य बिल्कुल यही था कि दोनों नेवीज के बीच में एक प्रकार की प्रैक्टिस एक्सरसाइज थी ये, ताकि वो अपनी एबिलिटीज को और शार्पन कर सकें और आपस में अच्छी तरीके से काम कर सकें। So that was all about passage exercise. हमारा यहाँ पर देखिए कुछ स्टेटमेंट है, आपको ट्रू एंड फॉल्स बताना है। भारतीय प्राकृतिक कृषि पद्धति सब स्कीम है किसकी? प्रधानमंत्री कृषि सम्मान निधि की। Great Indian bustard IUCN list में इंडेंजर्ड है। Nord Stream two pipeline project 1200 kilometre का पाइपलाइन है जो कि उस्त-लुगा रशिया से ग्रेफ्सवाल्ड जर्मनी तक फैलेगा। PLI scheme for speciality steel ये India में हाई ग्रेड स्पेशलिटी स्टील के प्रोडक्शन को एनहेंस करेगा। बताइएगा कौन सा स्टेटमेंट सही है कौन सा गलत। जवाब कमेंट बॉक्स में, सेशन की PDF ONLYIAS के टेलीग्राम चैनल पे। आज के इस सेशन में बस इतना ही। बहुत बहुत धन्यवाद।